फ्रेंड्स, पॉपुलर केमिस्ट्री सीरीज में दो यूट्यूब लेक्चर्स में, एक में मैंने बिटर और स्वीट सब्सटेंस की बात की थी और दूसरे में पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे बड़े सिंथेटिक और नेचुरल अकरिंग मॉलिक्यूल की बात की थी। इस समय मैं बात करने जा रहा हूं जो युवा पीढ़ी के लिए बहुत एक उत्साहजनक हो सकती है, CHEMISTRY OF LOVE. सबसे पहले मैं लव शब्द को एक्सप्लेन करना चाहूंगा। जब लव शब्द आता है, लव शब्द का मतलब स्नेह, अफेक्शन, वही सामने आता है। यदि मुझसे पूछा जाए इस पृथ्वी पर समूचे प्राणी जगत में, मैं प्राणी जगत कह रहा हूं, मैंने मानव नहीं कहा है, ह्यूमन बीइंग नहीं कहा है। यदि प्राणी जगत का है तो उसमें ह्यूमन जरूर आएगा। जब भी कोई पहला प्यार होता है, किससे होता है, क्या आप मुझे बता सकते हैं? इस दुनिया में किसी भी प्राणी का सबसे पहला प्यार या लव उसकी माता से ही होता है। जब वो दुनिया में जन्म लेता है, माता से ही जन्म लेता है और माता का स्नेह दुनिया का सबसे पहला स्नेह कहलाता है। पिता का स्नेह आता है, पारिवारिक जनों का आता है। जैसे जैसे व्यक्ति बड़ा होता है, उसे समाज की और अपने रिश्तेदारों की अलग-अलग प्यार, स्नेह और घृणा भी इन सब का सामना करना पड़ता है। लेकिन जो मैं CHEMISTRY OF LOVE शब्द कहना चाह रहा हूं वो आप लोग समझ गए होंगे। एक ऐसी अवस्था, एक ऐसी उम्र भी आती है जिसको हम किशोर अवस्था, एडोलेसेंट या यंग स्टेज कहते हैं, जब अपोजिट सेक्स के प्रति किसी भी व्यक्ति का एक आकर्षण होता है। और इसे मैं बिल्कुल असामान्य नहीं कहूंगा, एबनॉर्मल नहीं कहूंगा, क्योंकि ये पूरी तरह हार्मोन्स पे डिपेंड करता है। या मैं यूं कह दूं कि लव पूरी तरह केमिस्ट्री पे डिपेंड करता है। केमिस्ट्री का मतलब केमिकल्स पे डिपेंड करता है। हमें आज इस सीरीज में यही एनालाइज करना है कि लव की केमिस्ट्री क्या है, कौन से केमिकल्स हैं जो हमें प्यार के सूत्र में बांध सकते हैं। लेकिन केमिस्ट्री पर आने से पहले मैं थोड़ी सी मनोवैज्ञानिक चर्चा करना चाहूंगा। मनोवैज्ञानिकों ने अपनी शोध में, अपनी रिसर्च में यह पूरी तरह प्रमाणित कर दिया है कि केवल 90 सेकेंड्स से 4 मिनट का समय ही होता है जो ये डिसाइड करता है कि आप किसी से प्यार कर चुके हैं। या मैं इसे बोलचाल की भाषा में कहूँ, एक शब्द है love at first sight. Love at first sight जो होता है उसमें बहुत ज्यादा समय नहीं लगता, 90 सेकंड से लेके 4 मिनट के समय में ही यह डिसाइड हो जाता है कि इफ यू फैंसी समवन, कि आप किसी से लव करते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने एक और बहुत अच्छी बात कही है। हम ये सोचते हैं जब हमें किसी से प्यार होता है वो हमारी ड्रेस पे डिपेंड करता है, हमारे लुक पे डिपेंड करता है, हमारी पर्सनैलिटी पे डिपेंड करता है। नहीं, जो साइकोलॉजिस्ट ने कहा है वो मैं बात आपके सामने कहना चाह रहा हूँ। Research from psychologist has shown the 55% love is through body language. आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या है, इससे दूसरे अपोजिट सेक्स को आपके प्रति प्यार डेवलप होता है, उत्पन्न होता है। 30% is the tone and speed of voice. आपकी बोलने की टोन क्या है, स्पीड क्या है। आपको जान के आश्चर्य होगा, केवल सेवन परसेंट, सात प्रतिशत प्यार का होना इस बात पर निर्भर करता है कि आपने एक दूसरे को क्या कहा है। फिर मैं अपनी इस मनोवैज्ञानिक रिसर्च को रिपीट कर दूँ। लव एट फर्स्ट साइट, प्यार होना लंबा समय नहीं, केवल 90 सेकंड से 4 मिनट का समय लेता है और यह निर्भर करता है 55% बॉडी लैंग्वेज पे, 38% टोन और स्पीड ऑफ वॉइस पे, और केवल 7% आप एक दूसरे से क्या कह रहे हैं। केवल 7% डिपेंड करता है what you say to each other, that is only 7%. So once again I will repeat, the love is very, love at first sight rather, that takes very short duration, 90 seconds to 4 minutes, and that depends 50% through body language, 38% through tone and speed of their voice, 7% through what you say each other. This is not chemistry, this is psychology. Now I come to the chemistry of love. If you love each other, love means obviously love with opposite sex, very clearly. There are three stages of love. Helen Fisher has very clearly proposed there are three stages of love, that is lust, attraction and attachment. First, lust, that is the first stage of love. Love की पहली अवस्था ही है, and that is driven by the sex hormone testosterone and estro-, estrogen.
By men and women obviously. So first stage of love is lust, second is attraction. This is the amazing time when you are truly love struck and can think of little else. आप किसी और के बारे में नहीं सोचेंगे, आपके दिमाग में केवल आपके प्रेमी या प्रेमिका के विचार आएंगे। Scientist think that three main neurotransmitters are involved in this stage. कौन से वो न्यूरोट्रांसमीटर हैं जो अट्रैक्शन में एक दूसरे के प्रति आकर्षित होने में इन्वॉल्व होते हैं? वो तीन न्यूरोट्रांसमीटर हैं, एड्रीनेलिन, डोपामाइन एंड सेरोटोनिन। ये CHEMISTRY OF LOVE है। सबसे पहले एड्रीनेलिन की बात कर लें। The initial stages of falling for someone activates your stress response. आपको आश्चर्य होगा जो मैंने सेंटेंस पढ़ा है। The initial stages of falling for someone activates your stress response, increasing your blood levels of adrenaline and cortisol. This has the charming effect that when you unexpectedly bump into your new love, you start to sweat, your heart races, and your mouth goes dry. That is due to adrenaline. Second is most popular chemical, dopamine, which is known as also the hormone of happiness, that is dopamine. But here I will talk in context to the love. Helen Fisher discovered that high level of neurotransmitter dopamine is responsible for the love. This chemical stimulates desire and reward by triggering an intense rush of pleasure. It has the same effect on the brain as taking cocaine. जैसे कोकीन को लेने से, लेना नहीं चाहिए मैं कह रहा हूं, मस्तिष्क में कहा जाता है लोगों को शांति मिलती है, ठीक उसी तरह डोपामाइन से मस्तिष्क में शांति मिलती है और जब लव में होते हैं आपके मस्तिष्क को वो सुखद अनुभूति होती है। तीसरा न्यूरोट्रांसमीटर है serotonin. Serotonin, one of love's most important chemicals that may explain why when you are falling in love, आप क्यों एक दूसरे के प्रति आकर्षित हो रहे हैं, क्यों आप नए लवर की तरफ आकर्षित हो रहे हैं, क्या आपके मन में विचार आ रहे हैं, वो पूरी तरह से सेरोटोनिन डिसाइड करता है। तो तीन केमिकल मैं कह दूं, adrenaline, dopamine and serotonin, they are part of attraction. मैंने आपसे कहा लस्ट में जो हार्मोन्स इन्वॉल्व हैं, टेस्टोस्टेरोन और estrogen respectively, men and women. But in attraction there are three neurotransmitter, adrenaline, dopamine, serotonin. I think it is clear. Third stage of love is attachment. Attachment is the bond that keeps couple together long enough for them to have and raise children. किसी भी परिणय सूत्र का, विवाह सूत्र का सबसे सफल मंत्र अटैचमेंट पे ही निर्भर करता है। Scientist think There might be two major hormones involved in this feeling of its attachment. तीसरी जो अटैचमेंट की स्टेज है उसमें जो न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन्स हैं, that is oxytocin and vasopressin. Let us discuss a little about that. Vasopressin, also called antidiuretic hormone, that works with your kidneys to control thirst. Its potential role in long-term relationship was discovered when scientists looked at the prairie vole. Oxytocin, oxytocin, also known as the cuddle hormone, is a very powerful hormone released by men and women during orgasm. It probably deepens the feeling of attachment and makes couples feel much closer to one another after they have had the sex. Sex के समय जो सबसे बड़ा कडल हार्मोन वो ऑक्सीटोसिन है। The theory goes that the more sex a couple has, the deeper their bond becomes. That is true. Oxytocin also seems to help cement the strong bond between mom and baby. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मां और बच्चे के बीच में जो वात्सल्य स्नेह हम कहते हैं, यहां मैं स्पष्ट कर दूं, हम ये कहते हैं कि वात्सल्य स्नेह एक प्राकृतिक स्नेह है, बिल्कुल सही है, प्राकृतिक स्नेह है, लेकिन वो वात्सल्य स्नेह एक माता का बच्चे को दूध पिलाना, क्या आपने कभी सोचा था वो पूरी तरह ऑक्सीटोसिन हार्मोन पर निर्भर करता है? यदि ऑक्सीटोसिन हार्मोन का निर्माण नहीं होगा, शायद एक मां अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाना चाहेगी। कितनी बड़ी केमिस्ट्री छुपी हुई थी, शायद यह हमें मालूम था या हम इनसे अनभिज्ञ थे। Oxytocin seems to help cement the strong bond between mom and baby and is released during childbirth. जब बच्चे का जन्म होता है तब ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है और तभी मां अपने बच्चे को फीड करती है। It is also responsible for breast automatically releasing milk. मैंने आपसे कहा यदि मां चाहेगी और मिल्क रिलीज नहीं होगा, मां बच्चे को फीड नहीं कर पाएगी। कितनी सुंदर केमिस्ट्री है। उससे सुंदर उदाहरण आप ये देखिएगा कि यदि एक ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन किसी शीप या भेड़ को दिया गया तो उसने अपने बच्चे को रिजेक्ट कर दिया। What I want to say, you listen carefully. If you block the natural release of oxytocin in sheep and the rats, they reject their own young. यदि आप ऑक्सीटोसिन को रोकने का इंजेक्शन देंगे तो शीप हो, भेड़ हो या चूहा हो, वो अपने बच्चों को स्वीकार नहीं करेंगे, फीड नहीं करवाएंगे। ये केमिस्ट्री है ऑक्सीटोसिन मां और बच्चे के बीच की, लेकिन चूंकि ये यहां कहना रेलिवेंट था इसलिए मैंने इसका जिक्र भी किया है।
अब जो मैं आपको कहने जा रहा हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आ जाती है। Finally, how to fall in love. आप कैसे एक दूसरे के प्यार में पड़ जाते हैं? अधिकतर लोग पड़ते हैं। ये एक प्रकृति का नियम है। एक स्टेज पर हार्मोनल रिलीज के समय होता है। अब वो जो लव होता है वो प्रणय सूत्र में या शादी का रूप लेता है, ये जरूरी नहीं, लेकिन ये एक परम सत्य है जो हर मानव को स्वीकार करना पड़ेगा। Finally, how to fall in love, find a complete stranger. चलिए, आप एक बिल्कुल अजनबी व्यक्ति को सामने ले आइए जिससे आप कभी मिले नहीं हैं, आपने उसकी शक्ल नहीं देखी है। आप आधे घंटे तक उसके साथ अपनी फीलिंग शेयर कीजिए, अपनी इंटीमेट डिटेल शेयर कीजिए, जो आपकी जिंदगी के अभूतपूर्व घटनाएं हैं, आप इंटीमेटली आधे घंटे तक एक अजनबी अपने प्रेमी या प्रेमिका से शेयर कीजिएगा। और उसके बाद आधे घंटे अपनी फीलिंग शेयर करने के बाद एक दूसरे को ध्यान से देखिएगा, एक दूसरे की आंखों में देखिएगा। This is a research which says it takes only four minutes. आप चार मिनट से ज्यादा का समय नहीं दें, केवल चार मिनट आप एक दूसरे की आंख में देखिएगा। यदि आपको लव होगा तो वो आंखों में दिखाई दे जाएगा। This is the chemistry of love. I say on this earth, in this universe, every action, every action is through chemistry only. Nature cannot survive without chemistry. Chemistry cannot survive without nature. This is the chemistry of love. I don't know how many were already aware about these facts and how many they are aware after my video. If you like my video, please like and share, and I wish all the best to the new lovers who are in the love today or a few days back. Thank you so much.